हेलो, इस वीडियो में हम हाइपरलिंक के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हाइपरलिंक है क्या। तो हाइपरलिंक डॉक्यूमेंट में एक लिंक होता है जिसे क्लिक करने पर हम दूसरे पेज या फाइल पर पहुंच जाते हैं। जब हम इंटरनेट पर कुछ पढ़ते हैं और जब हम किसी शब्द या वाक्य पर क्लिक करते हैं तो एक अलग पेज खुल जाता है जिसमें उसके बारे में पूरी जानकारी होती है। इस प्रकार के लिंक को हाइपरलिंक बोला जाता है। यह हमारे पास वर्कशीट है। इस वर्कशीट में ये चार शीटें दी गई हैं। इन शीट का हम यहाँ पे इंडेक्स बनाएंगे ताकि हम जिसके ऊपर क्लिक करें वही शीट यहाँ पे ओपन हो जाए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे शीट नंबर वन, ये लिखा। लिखने के बाद हम यहाँ पे चार शीटें बनाएंगे तो इसको ड्रैग करेंगे। ये चार शीटें हमने यहाँ पे बनाई। शीट नंबर वन को हाइपरलिंक करेंगे, इसके बाद टू को, इसके बाद थ्री, इसके बाद फोर। तो हाइपरलिंक बनाने के लिए हम शीट नंबर वन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे। इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद लिंक्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे हाइपरलिंक पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इंसर्ट हाइपरलिंक डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जिसमें कि यहाँ पे लिखा हुआ है लिंक टू। यहाँ पे चार ऑप्शन है, एग्जिस्टिंग फाइल्स और वेब पेजेस, एक ये है। इसके बाद है प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट, इसके बाद है क्रिएट न्यू डॉक्यूमेंट और इसके बाद है ईमेल एड्रेस। तो पहले हम यहाँ पे करेंगे प्लेस इन दिस डॉक्यूमेंट। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब शीट नंबर वन, इसको हमने यहाँ पे रखा हुआ है text to display, sheet number one. और शीट नंबर वन यहाँ पे हमने रखा। रखने के बाद यहाँ पे ये सेल रेफरेंस कि यहाँ पे जब ये शीट नंबर वन ओपन हो तो ये जो सेल है ये कहाँ पे आए, तो यहाँ पे ए वन दिया हुआ है। तो जब ये शीट नंबर वन ओपन होगी तो ये यहाँ पे आएगा। अगर हम इसको सेल रेफरेंस चेंज करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे ए वन की जगह अगर ए फोर्टीन करेंगे तो ये जो शीट नंबर वन है जब ओपन होगी तो ये यहाँ पे आएगा, ए फोर्टीन पे आएगा। तो ये हम यहाँ पे लिखेंगे फोर्टीन, ए फोर्टीन ही लिखा। लिखने के बाद हम ये ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो है इसका हाइपरलिंक यहाँ पे बन गया। और यहाँ पे जब ये हाथ का सिंबल यहाँ पे आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ये हाइपरलिंक बन गई है, शीट नंबर वन हाइपरलिंक बन गई है।
इसी प्रकार हम दूसरे को hyperlink बनाना चाहते हैं शीट टू को, तो फिर यहाँ पे शीट टू के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर हम यहाँ पे लिंक्स ग्रुप में नहीं जाना चाहते हैं तो हम इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिंक पे जाएंगे। लिंक पे जाने के बाद ये देखो यहाँ पे इंसर्ट hyperlink डायलॉग बॉक्स यहाँ से ओपन हो जाएगा और ओपन होने के बाद हम सेल रेफरेंस ए वन ही रहने देंगे यहाँ पे और इसके बाद शीट टू इसको hyperlink बनाएंगे। शीट टू पे क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया, ये देखो शीट टू का भी यहाँ पे hyperlink बन गया। इसके बाद शीट थ्री को अगर हमने hyperlink बनाना है तो हम यहाँ पे शीट थ्री पे क्लिक करेंगे और कीबोर्ड के ज़रिए भी hyperlink को ओपन कर सकते हैं। तो इसको कीबोर्ड के ज़रिए ओपन करने के लिए हम कंट्रोल प्लस के प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल प्लस के प्रेस करने पर ये hyperlink डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जिसमें कि हम यहाँ पे शीट थ्री यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो शीट थ्री का ये hyperlink बन गया। इसी प्रकार हम शीट नंबर फोर को hyperlink बनाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिंक ग्रुप पे जाएंगे। लिंक ग्रुप पे जाने के बाद hyperlink पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे शीट नंबर फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो शीट नंबर फोर का यहाँ पे hyperlink बन गया। तो ये सभी का यहाँ पे शीट नंबर वन, टू, थ्री, फोर इन सभी का यहाँ पे hyperlink बन गया। अब जिस शीट नंबर के ऊपर हम क्लिक करेंगे वही शीट नंबर ओपन हो जाएगी। अगर हम यहाँ पे शीट नंबर सेकंड को ओपन करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे शीट नंबर सेकंड पे क्लिक करेंगे तो शीट नंबर सेकंड यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे शीट नंबर सेकंड यहाँ पे क्लिक किया, ये शीट नंबर यहाँ पे सेकंड ओपन होगी। ये देखो नीचे यहाँ पे दिया गया है शीट नंबर सेकंड, ये यहाँ पे ओपन हो गई है। अगर हम ये होम शीट पे जाना चाहते हैं, पहली शीट पे जाना चाहते हैं, तो उसको करने के लिए हम यहाँ पे एक बटन बनाएंगे। तो यहाँ पे इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे और शेप पे जाएंगे। शेप पे जाने के बाद यहाँ पे हम ये शेप लेंगे और यह ये शेप लेने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये शेप यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे होम। तो यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा होम। ये लिखने के बाद इसको सेंटर में करेंगे। सेंटर में करने के लिए हम होम टैब पे जाएंगे और इसको यहाँ पे सेंटर में कर देंगे। सेंटर में करने के बाद इसके बाद अगर हम इसका ये जो फॉन्ट कलर है इसको चेंज करना चाहते हैं तो फॉन्ट कलर इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने इसको पे येलो पे रखा, येलो पे रखने के बाद इसका साइज़ भी यहाँ से बढ़ा सकते हैं। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे सिक्सटीन रखा, रखने के बाद तो ये यहाँ पे होम बटन बन जाएगा। इसका हम यहाँ पे hyperlink बनाएंगे। तो hyperlink बनाने के लिए इसी के ऊपर क्लिक करेंगे।
इसके ऊपर क्लिक करने के बाद हम इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिंक पे जाएंगे। लिंक पे जाने के बाद यहाँ पे शीट नंबर वन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो इसका hyperlink यहाँ पे बन गया है। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम होम शीट पे चले जाएंगे, जो शीट नंबर वन है वहाँ पे चले जाएंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये शीट नंबर वन यहाँ पे आ गए। इसी प्रकार अगर हम शीट नंबर थ्री पे जाएंगे तो ये शीट नंबर थ्री यहाँ पे ओपन हो जाएगी। अगर यहाँ पर भी हम होम बटन बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे यहाँ पे इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे, शेप पे जाएंगे और यहाँ पे एक होम बटन हम यहाँ पे बनाएंगे। ये होम बटन यहाँ पे रखा है। इसको रखने के बाद इसमें टेक्स्ट लिखा, जैसे होम, ये टेक्स्ट लिखा। लिखने के बाद अगर इसको यहाँ पे शेप स्टाइल चेंज करना चाहते हैं, जैसे ये किस शेप में इसको रखना है, तो ये शेप स्टाइल यहाँ से हम रख सकते हैं। जैसे ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये होम सेंटर में करेंगे तो ये होम पे गए, यहाँ पे इसको सेंटर में किया, ये सेंटर में आ गया। आने के बाद अब हम इसका hyperlink बनाएंगे। इसके ऊपर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इसी के ऊपर राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद लिंक पे गए, यहाँ पे लिंक पे क्लिक किया। लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम शीट नंबर वन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये जो है इसका hyperlink यहाँ पे बन गया। ये देखो हाथ का सिंबल यहाँ पे आ गया, it means यहाँ पे ये hyperlink बन गया है। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम शीट नंबर वन पे चले जाएंगे। ये देखो होम पे यहाँ पे क्लिक किया, शीट नंबर वन यहाँ पे ओपन हो गई। इसी प्रकार हम शीट नंबर फोर इसके लिए भी यहाँ पे होम बटन बनाएंगे। यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे और शेप पे जाएंगे, बटन हम यहाँ पे बनाएंगे। जैसे यहाँ पर भी हम लिखेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स हम यहाँ पे लिखेंगे होम, होम लिखा। होम लिखने के बाद इसका भी अगर डिज़ाइन चेंज करना है, जैसे हमने ये ये डिज़ाइन चाहिए, ये यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसको भी सेंटर में किया, होम टैब पे गए और इसको भी सेंटर में लिख दिया। इसके बाद इसका फ़ॉन्ट साइज़ हमने बढ़ाना है तो इसका फ़ॉन्ट साइज़ यहाँ पे इलेवन है, इसको सिक्सटीन किया, ये फ़ॉन्ट साइज़ सिक्सटीन हो गया। होने के बाद हम इसका भी hyperlink बनाएंगे तो इसके ऊपर फिर हम क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिंक पे जाएंगे। लिंक पे जाने के बाद शीट नंबर वन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये भी hyperlink बन गया है। ये देखो यहाँ पे हाथ का सिंबल आ गया है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो शीट नंबर वन पे चले जाएंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये शीट नंबर वन यहाँ पे ओपन होगी। तो इस प्रकार यहाँ पे हम शीट का hyperlink बना सकते हैं। hyperlink हमने रिमूव करना है तो इसको रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे शीट नंबर फोर इसको रिमूव करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और रिमूव हाइपरलिंक यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से हाइपरलिंक रिमूव हो गया है। इसके बाद डिलीट की प्रेस करेंगे, यहाँ से ये डिलीट हो जाएगा। इसी प्रकार शीट नंबर थ्री पे क्लिक किया, रिमूव हाइपरलिंक यहाँ पे गए, यहाँ पे जाने के बाद फिर कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस की, ये भी रिमूव हो गया। इसी प्रकार हम ये शीट नंबर सेकंड को रिमूव करेंगे, इसके बाद डिलीट की प्रेस की, ये भी रिमूव हो गया। और इसी प्रकार हम शीट नंबर वन को अगर रिमूव करना है तो रिमूव हाइपरलिंक यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करेंगे, यहाँ से ये डिलीट हो जाएगी। तो इसके बाद आगे हम करेंगे, यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद यहाँ पे लिंक ग्रुप पे जाएंगे और यहाँ पे हाइपरलिंक पे क्लिक करेंगे। हाइपरलिंक पे क्लिक करने के बाद आगे है क्रिएट न्यू डॉक्यूमेंट। अगर नया डॉक्यूमेंट बनाना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट टू डिस्प्ले नेम देना है, कौन सा नेम देना है। जैसे सपोज करो हमने यहाँ पे कोई भी नेम दिया, जैसे विशाल नेम दिया। इसके बाद नेम न्यू डॉक्यूमेंट, ये भी हमने विशाल लिखा। इसके बाद है फुल पाथ, यहाँ पे अगर पाथ को हम चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे चेंज पे जाएंगे और इस पाथ को हम चेंज भी कर सकते हैं। लिखने के बाद हम यहाँ पे when to edit, edit the new document later, बाद में इसको एडिट करना है या एडिट न्यू डॉक्यूमेंट नाउ, या अब इसको एडिट करना है। तो हम इस सेकंड ऑप्शन को लेंगे, edit the new document now, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो विशाल नेम यहाँ पे आ जाएगा। ये विशाल नेम यहाँ पे आ गया। आने के बाद अगर हम इसको एडिट करना चाहते हैं, यहाँ पे कुछ लिखेंगे, लिख दिया तो ये नया डॉक्यूमेंट हमारे पास बन गया। तो इस प्रकार हम ये न्यू डॉक्यूमेंट यहाँ पे बना सकते हैं, उसको लिंक भी कर सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे बंद करेंगे। बंद करने के बाद अगर सेव करना है तो हम इसको सेव भी कर सकते हैं। सेव पे क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पे विशाल पे क्लिक करेंगे तो न्यू डॉक्यूमेंट हमारे पास ओपन हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये न्यू डॉक्यूमेंट हमने ये बनाया था, ये तो ये ओपन हो गया। तो इस प्रकार हम यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद किया। इसके बाद हम ये सीखेंगे कि किसी और एक्सेल फाइल को यहाँ पे लिंक कैसे करवाया जाता है, या वीडियो फाइल को लिंक कैसे करवाया जाता है, या इमेज फाइल को लिंक कैसे करवाया जाता है, यहाँ पे हम सीखेंगे। तो इसके बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद इंसर्ट टैब पे जाएंगे और इसके बाद लिंक्स ग्रुप में जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे Hyperlink यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, एग्जिस्टिंग फाइल्स और वेब पेजेस यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कौन सी फाइल हमने यहाँ पे लिंक करवानी है, ये करंट फोल्डर है, अगर यहाँ से नहीं करवानी है तो यहाँ से हम इसको ब्राउज़ करेंगे, ब्राउज़ फॉर फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से कौन सी फाइल हमने लिंक करवानी है, कहाँ पे रखी हुई है, जैसे सपोज़ करो हमने यहाँ पे डॉक्यूमेंट में रखी हुई है, डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो ये डॉक्यूमेंट की फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। सपोज़ करो हमने यहाँ पे, जैसे यहाँ पे हमने नितिन नाम की फ़ाइल यहाँ पे लिंक करवानी है तो यहाँ पे इस फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो फाइल, ये नितिन फाइल यहाँ पे लिंक हो जाएगी। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये नितिन नाम की फ़ाइल यहाँ पे लिंक हो गई है। तो इस प्रकार हम वर्कशीट में कोई दूसरी फ़ाइल लिंक करवाना चाहते हैं तो उस फाइल को हम यहाँ पे लिंक करवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद किया। बंद करने के बाद इसके बाद है अगर हम यहाँ पे कोई वीडियो फाइल इसके साथ लिंक करवाना चाहते हैं तो ये वीडियो फाइल भी लिंक करवा सकते हैं। इसको करने के लिए हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे शेप बनाएंगे। यहाँ पे शेप बनाने के लिए यहाँ पे रेक्टेंगल शेप यहाँ पे ली और लेने के बाद यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये रेक्टेंगल शेप यहाँ पे बन जाएगी। इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे। यहाँ पे टेक्स्ट लिखा, ओपन वीडियो लिखा। ओपन वीडियो लिखने के बाद इसको भी हमने सेंटर में किया, होम टैब पे गए और इसको सेंटर में कर दिया। सेंटर में करने के बाद इसका साइज़ हमने यहाँ पे बढ़ा दिया, इसको साइज़ हमने 16 किया, ये साइज़ बढ़ा दिया। इसका फ़ॉन्ट कलर हमने इसको चेंज कर दिया, येलो में कर दिया। ये बटन यहाँ पे बन के आ गया। इस बटन में हम वीडियो को लिंक करवाना चाहते हैं तो वीडियो को लिंक करवाने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इंसर्ट टैब पे जाएंगे और यहाँ पे लिंक्स ग्रुप में जाएंगे और इसके बाद Hyperlink यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्राउज फॉर फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद डेस्कटॉप पे वीडियो रखी हुई है, यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ऑफिस फाइल, इसके बाद यहाँ पे ऑल फाइल्स पे क्लिक करेंगे तो ये सभी फाइल्स यहाँ पे आ जाएंगी। अब हमने इस वीडियो फाइल को यहाँ पे लिंक करवाना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो हाथ का सिंबल यहाँ पे बन गया है। इसका मतलब ये है कि यहाँ से ये वीडियो फाइल लिंक हो गई है। तो हम यहाँ पे वीडियो फाइल को देखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये वीडियो फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी।
हेलो, इस वीडियो में हम होम टैब के अलाइनमेंट ग्रुप के बारे में जानेंगे। तो इस प्रकार हम वीडियो फाइल को भी यहाँ पे लिंक करवा सकते हैं। इसके बाद अगर हम इमेज को लिंक करवाना चाहते हैं तो इमेज को भी यहाँ पे लिंक करवा सकते हैं। हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे और यहाँ से एक बटन बनाएंगे। यहाँ पे ये हमने एक बटन बनाया, ये बटन क्रिएट किया। क्रिएट करने के बाद यहाँ पे लिखा टेक्स्ट बॉक्स, यहाँ पे क्लिक किया और इसके बाद यहाँ पे लिखा ओपन इमेज, ओपन इमेज लिखा। इसके बाद अगर शेप स्टाइल चेंज करना है, जैसे ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये शेप स्टाइल चेंज हो गया। इसके बाद इसको सेंटर में करना है, ये जो लिखा हुआ है ये सेंटर में हो गया। इसके बाद अगर वो इसका फ़ॉन्ट साइज़ बढ़ाना है, इसको सेलेक्ट किया और इसके बाद यहाँ पे इसका फ़ॉन्ट साइज़ 16 किया। इसके बाद यहाँ पे फ़ॉन्ट कलर इसका भी चेंज कर दिया, ये फ़ॉन्ट कलर हमने ग्रीन ये रखा। इमेज को लिंक करवाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इंसर्ट टैब पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद लिंक्स ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ से हम किस इमेज को इंसर्ट करवाना चाहते हैं, यहाँ ब्राउज फॉर फाइल यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑफिस फाइल यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और ऑल फाइल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे। डेस्कटॉप पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे इमेज आई है, इस के ऊपर क्लिक करेंगे, इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे। इमेज के ऊपर क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये hyperlink यहाँ पे बन गया है। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इमेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो इमेज यहाँ पे लिंक हो गई है। इसके बाद फिर हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे। इसके बाद अगर हम वेब पेज को लिंक करवाना चाहते हैं तो वेब पेज को भी लिंक करवा सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे जैसे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद इंसर्ट टैब पे गए। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद यहाँ पे लिंक ग्रुप पे गए और यहाँ पे hyperlink पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एग्जिस्टिंग फाइल्स और वेब पेज यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एड्रेस, यहाँ पे एड्रेस भरेंगे वेब पेज का। तो एड्रेस जैसे हमने यहाँ पे भरा, तो ये हमने यहाँ पे वेब एड्रेस भरा www.google.com, ये हमने वेब एड्रेस भरा। भरने के बाद हम इसको लिंक करवाना चाहते हैं तो इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये hyperlink यहाँ पे बन गया है। बनने के बाद जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये वेब पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया।
क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे वेब पेज ये ओपन हो गया है। तो इस प्रकार यहाँ पे हम वेब पेज को भी लिंक करवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको बंद किया। इसके बाद अगर हम ईमेल का हाइपरलिंक बनाना चाहते हैं तो ईमेल का भी हाइपरलिंक बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए हम यहाँ पे इंसर्ट टैब पे क्लिक करेंगे। इसके बाद लिंक्स ग्रुप पे जाएंगे और यहाँ पे हाइपरलिंक पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो लास्ट ऑप्शन है ईमेल एड्रेस, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये ईमेल एड्रेस, यहाँ पे ईमेल एड्रेस भरेंगे। ये हमने यहाँ पे ईमेल एड्रेस भरा। ये ये ईमेल एड्रेस भरने के बाद अगर हम इसका सब्जेक्ट यहाँ पे देना चाहते हैं तो सब्जेक्ट यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे कुछ भी हमने यहाँ पे सब्जेक्ट दिया, ये सपोज करो सब्जेक्ट दिया हमने। ये सब्जेक्ट देने के बाद हम ये यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद तो ये यहाँ पे ईमेल एड्रेस का यहाँ पे लिंक बन जाएगा। तो इस प्रकार हम ईमेल को भी यहाँ पे हाइपरलिंक बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने हाइपरलिंक के बारे में जाना कि हाइपरलिंक को कैसे क्रिएट किया जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।